जे स्री कृष्णा आई ये जानते हैं बैसाख हमावश्या दू हजार तेईस कब है पूजन विधी अश्नान इवं दान का शुम महोड महत्व सनातन परंपरा में बैसाख मास में पढ़ने वाली अमावश्या का क्या महत्व है अप्रेल महिने में यह कब पढ़ेगी और क्या है बैसाख हमावश्या की पूजा विधी उपाय और शुम होड जानने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें सनातन परंपरा में प्रतीक मास की कृष्ण पच की पंद्रहमी तिथी को अमावश्या और सुक्ल पच की पंद्रहमी तिथी को पूरिमा तिथी कहा जाता है। ये दोनों ही थिथिया धर्मकर्ण और अस्नानदान की द्रिष्टी से बहुत ज्यादा महत्तोपूर माने गए हैं पंचांग के अंसार इस सल बैसाख मास की अमावश्या दिशप्रैब दो हजार तेरीस गुरुवार को परने जा रही है हिंदू मानेता के अंसार जिस बैसाख मावश्या को पित्रों के निमित पूजनतर पर स्राध और अश्नानदान के लिए बिहत सुमाना गया है उसका शुम महोर सरल पूजा बिधी इवं धार्मिक महत्तो को आईए विश्टार सीद जानते हैं पंचांकी अंसार बैसाख मास की कृष्ण पच्की अमावश्या इस साल उन्नीस अप्रेड दू हजार तेईश को प्रातहकार ग्यारभ बजकर तेईश मिनट से प्रारंभ होकर इस प्रकार असनान दान और जब तब के लिए महत्तो पूर मानी जाने वाली बैसाख मावश्या बीश अप्रेड दू हजार तेईश गुरुवार को पड़ेगी हिंदु मान्यता के अनुसार बैसाख मास की अमावश्या पर पित्रों के निमित पूजा और स्राध करने पर कुंडली में इस्थित पित्र दोस दूर होता है इस पावंतिथी पर काल दोस की पूजा करने से लाब मिलता है सनातन परंपरा में बैसाख मास की अमावश्या को शत्वाई अमावश्या के नाम से भी जाना जाता है मान्यता है कि हिंदी कैलेंडर के अनुसार पहले मास में पढ़ने वाली अमावश्या पर सत्तु दान करने पर साधक को पुन्यफल की प्राप्ती होती है हिंदु मानेता के अंसार बैसाख मास की अमावश्या के दिन ब्यक्ति बजाय धेत तक सोने के प्रातहकाल सुर्योदे से पहले उठना चाहिए शुबह जल्दी उठकर अशनान करने के बाद शुर्य की विधी विधान से पूजा करने चाहिए पित्रों का आशिरबार आप पर हमेशा बरस्ता रहे इसके लिए आपको बैसाख मावश्या के दिन अपने पित्रों की विशीश रूप से पूजा जरूर करने चाहिए इस दिन किसी जलतिर्थ पर जाकर अशनान दान करने अपने आराध्य देवी देवता का मंत्र जरूर पढ़ना चाहिए कुंडली के सनी दोस को दूर करने के उससे जुड़ी पिराओं से मुक्ती पाने के लिए बैसाख मास की अमावश्या पर साम के समय पीपल के नीचे सरसो के तेल वाला दिया जरूर जलाना चाहिए बैसाख मावश्या के दिन जरूरत मन ब्यक्ती को काले रंग के कपड़े जूते आधिका दान करना चाहिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओल पर सिट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके धन्यवाद